गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं mere plants और daily life. और जनाब यहाँ हो रहा है नाश्ते का टाइम और चाय बन रही है, बल्कि बन चुकी है। और इसका कलर देखिए कैमरे में बिल्कुल भी अच्छा नहीं आ रहा, हालांकि बहुत स्ट्रॉन्ग वाली चाय थी ये, बट इसमें बहुत डल नज़र आ रही है ये चाय। खैर जी, नाश्ता रेडी है मेरा, जस्ट एक बिस्किट खाऊंगी मैं और चाय पीऊँगी और उसके बाद फिर मैंने लेनी होती है मेडिसिन। और इनफैक्ट मेडिसिन की वजह से ही मुझे ये हल्का फुल्का सा नाश्ता करना पड़ता है, क्योंकि वैसे तो दिल नहीं चाहता सुबह में कुछ खाने को। तो खैर जी, नाश्ते के बाद वही काम, सफाइयाँ। सबसे पहले मैं safai करती हूँ। और एक बात मुझे याद आ रही है बचपन की, जो हम सब ने ही, मैंने आपने हम सब ने एक सबक पढ़ा था कि safai nisf iman है और हमारा मज़हब इस्लाम है, सबको याद होगा। बट बहुत सारी ख़वातीन ये सबक भूल गई हैं और मैं हैरान होती हूँ उनको देख के कि इतने इतने दिन गुज़र जाते हैं और उनको नज़र ही नहीं आ रहा होता कि safai होने वाली है। तो यहाँ पर देखिए जी, डेली safai होने के बावजूद भी इतना ज़्यादा कचरा आ जाता है और पता नहीं कहाँ से आता है ये कचरा और कौन लाता है ये कचरा। बट डेली safai करनी बहुत ज़रूरी है। और आप देखिए कि अगर एक दो दिन का गैप आ जाएगा बीच में, एक दो दिन का भी अगर गैप आ जाता है तो बहुत ज़्यादा आपको काम करने पड़ते हैं और बहुत ज़्यादा गंदगी फैल जाती है, बहुत कचरा हो जाता है। तो वो ख़वातीन हैं जो पूरा पूरा हफ़्ता ही नहीं safai करती, तो समझ से बाहर है। तो खैर जी, दीवारें भी साफ़ करना ज़रूरी है। खाली ज़मीन पे ही मिट्टी नहीं होती, दीवारों पर भी मिट्टी जाती है, सामान पे भी मिट्टी जाती है, सब फर्नीचर पे, हर जगह हर चीज़ पे मिट्टी जाती है। और सर्दियां हैं आजकल, तो हर वक्त हमारी खिड़कियां दरवाज़े बंद रहते हैं, तो दिन में एक दफ़ा सिर्फ़ पाँच मिनट के लिए आप पर्दों को हटा दिया करें, खिड़कियां दरवाज़े अपने खोल दिया करें ताकि फ़्रेश एयर अंदर आए और बैड स्मेल जो आपके रूम्स में है वो बाहर निकल जाए और थोड़ी सी फ़्रेश एयर हो जाएगी और जर्म्स जो होंगे वो हवा के थ्रू बाहर निकल जाएंगे। <clears throat> तो ये ज़रूरी है। और ये देखिए डस्टबिन में से कचरा उबल के बाहर आ रहा है, तो ये बहुत गलत चीज़ है। और अपनी एक हैबिट रखनी चाहिए कि डस्टबिन में हमेशा एक शॉपर लगा कर रखें और कचरे के बाहर निकल के गिरने का वेट ना करें, बल्कि ख़ुद ही आप शॉपर को रिमूव कर दीजिए डस्टबिन से और जितना भी कचरा होगा <clears throat> ज़ाहिर है वो शॉपर में होगा, आप उसको बआसानी जो है फेंक सकते हैं। और डस्टबिन्स में हमेशा शॉपर लगाना ज़रूरी है और ताकि आपकी डस्टबिन जो है वो ख़राब ना हो, क्योंकि सिर्फ़ रैपर्स ही नहीं होते और भी बहुत सारा कचरा होता है घर में। और मैंने जी जगह जगह पे डस्टबिन्स रखी हुई हैं क्योंकि बच्चे वाला, बच्चों वाला घर है और बच्चे आपको पता है कि बहुत ज़्यादा कचरा जो है फैलाते हैं। तो बच्चों को समझाना पड़ता है और हर जगह सीढ़ियों में, रूम्स में, हर जगह मैंने डस्टबिन रखी हुई है। और किचन में जी ये टमाटर और प्याज मैंने रफली चॉप करके रखे थे। और यहाँ पर आप टमाटर का कलर देखिए कि ये कितना अजीब सा है। ये टमाटर ऐसे नहीं है, असल में ये मेरा कैमरा ऐसा है <laughs> कि कलर उसमें बहुत फीके फीके से डल से महसूस हो रहे हैं। और यहाँ पर कुटाई हो रही है जी लहसुन और अदरक की और <clears throat> खाना बनाने की तैयारी हो रही है। खाना वैसे मेरे घर में डेली नहीं बनता और बच्चे भी वैसे इतना शौकीन नहीं हैं और वो तो बस कहते हैं कि अगर खाना बनना है तो सिर्फ़ राइस हो जाए या फिर बस उनको ब्रेड चाहिए, अंडा ब्रेड पे भी गुजारा कर लेते हैं और रस खा के भी खुश रहते हैं। और मैं ख़ुद दवाइयों की वजह से बहुत ज़्यादा खा नहीं पाती। तो इस वक्त जी बन रही है सालन बनने के बाद रोटी, और रोटी ये सादी तो हम बिल्कुल भी नहीं बना सकते क्योंकि गैस बहुत कम होती है और सादी रोटी को सेकने के लिए ज़रा चूल्हे का तेज़ होना ज़रूरी है, तवा तेज़ गर्म होना चाहिए। बट ये है कि बहुत मुश्किल से जो हम रोटी बनाते हैं तो हम किस तरह से बनाते हैं कि तवे पे थोड़ा सा घी लगा के मतलब ये पराठा स्टाइल में थोड़ा अगर आप घी आपको पता है फ़ौरन ही गर्म हो जाता है तो फिर तो रोटी जो है उस फ्राई हो जाती है, ज़रा पराठा सा बन जाता है, वो ठीक है। बट सादी रोटी अगर बनाने की कोशिश करें तो वो गैस की कमी की वजह से बिल्कुल भी नहीं बन पाती और कच्ची पक्की सी बनती है तो सूखी सूखी सी। और यहाँ पर जी मैंने एक हादी के लिए और एक साद के लिए बस दो ही पराठे बनाए हैं। और खाना उनको देने के बाद जो है किचन की cleaning मैंने कर ली, जो भी गंदगी थी, जो भी घी वगैरह के छींटे होते हैं वो सब साफ़ करके और जो किचन के डस्टर्स हैं उनको मैंने वॉश कर लिया है और ये डेली बेसिस पे ही होता है। तो बस जी, कैसी लगी आपको वीडियो?